हेलो सो नमस्कार दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल pharmacy baba में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी टेबलेट के बारे में जिसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है दस्त में, डायरिया या फिर पेचिश के इस्तेमाल में इस टेबलेट का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अब हम बात करने वाले हैं कि ये कौन सी टेबलेट आती है और कौन सा इसमें साल्ट मिला होता है जो सबसे ज़्यादा काम करता है इन बीमारियों में। दोस्तों चलिए हम बात करते हैं Zinflox-OZ टेबलेट के बारे में। एक तो आती है Zinflox-OZ टेबलेट और एक आती है ओफ्लॉक्सिन ओजेड टेबलेट। दोस्तों इसमें जो मुख्य होता है वो होता है साल्ट इसमें दोस्तों, ठीक है। साल्ट जो ये काम करता है इसमें एक तो होता है देखिए ओफ्लॉक्सिन, एक एक होता है ornidazole tablet I P में होता है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, I P में होता है। अब ये कितने कितने एम जी इसमें I P में होता है, तो इसमें ओफ्लॉक्सिन होता है वो दो सौ एम जी होता है और ornidazole होता है जो पाँच सौ एम जी में मिला होता है दोस्तों, ठीक है। अब ये किस तरीके से काम करता है इसके बारे में आपको पूरी डिटेल से जानकारी देने वाला हूँ दोस्तों। अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर जाके प्रेस कर दें दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना न भूलिए दोस्तों। इसके साथ साथ सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा दोस्तों अगर आपको मेरे द्वारा दी हुई जानकारी अच्छी लग रही है तो। चलिए हम बात करते हैं इसमें जो साल्ट मिला होता है उसके बारे में, यानी कि जेनफ्लॉक्स और ओजेड के बारे में, या फिर इसमें जो साल्ट मिला होता है। सबसे बेस्ट टेबलेट होती है मैनकाइंड की आती है जो Zinflox-OZ आती है दोस्तों, ठीक है, ओजेड आती है जेनफ्लॉक्स, जो Mankind pharmaceutical private limited company इसको बनाती है दोस्तों। इसमें जो दो संयोजक होता है दोस्तों, यह एक जो कि दवाओं का संयोजन है जिसका मुख्य इस्तेमाल किया जाता है दस्त, डायरी डायरिया या फिर पेचिश के इलाज में इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। इसके साथ साथ इसमें जो एक एंटी बैक्टीरिया और एंटी एमबीबी का दवाओं का जो शामिल होती है जो आपके शरीर में परजीवी और जीवाणु संक्रमण से लड़ती हैं, और यह दोहरी प्रक्रिया के कारण जो संक्रमण की स्थिति होती है उसके इलाज में इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, ठीक है। इसके साथ साथ यह टेबलेट और कैसे काम करती है इसके बारे में बात करें तो यह बैक्टीरिया के जो डी एन ए में कुछ एंजाइम होते हैं उसके उपचार यानी उसके उत्पादन को रोकने का काम करती है, जो इस जीवाणु संक्रमण के अस्तित्व और विकास के लिए काफ़ी ज़्यादा आवश्यक हो जाती है दोस्तों। इसलिए यह एंटीबायोटिक दवा या फिर बैक्टीरिया को मारकर बैक्टीरिया की कोशिका विभाजन की क्रिया को रोककर बैक्टीरिया से लड़ने का काम ये करती है दोस्तों। इसके साथ साथ अगर आपको लीवर की या फिर या फिर हृदय की जो बीमारी होती है उनमें अगर ले रही हो टेबलेट, या फिर आप जो महिलाएं होती हैं जो या फिर गर्भावस्था में हैं जिनकी उम्र या फिर जो बच्चे होते हैं जिनकी उम्र सोलह वर्ष से कम है, उनको लेने से या फिर उनको देने से पहले आप डॉक्टर को एक बार ज़रूर बताइएगा दोस्तों, ठीक है। बिना डॉक्टर की सलाह के आप इस टेबलेट को नहीं ले सकते दोस्तों। और एक बात और बता दूं, अगर यह टेबलेट लेने से आपको आराम मिल रहा है, ठीक है, आराम मिल रहा है, आपने आपको आपने सोचा कि इसको टेबलेट को छोड़ दें, तो इसको छोड़ना नहीं है दोस्तों। अगर आप इसको जो डो जो कोर्स होता है डॉक्टर बताते हैं उस डोज से पहले अगर आप इसको छोड़ते हैं तो उसके साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं दोस्तों, और गंभीर भी साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। ये थी ओफ्लॉक्सिन ओजेड टेबलेट के बारे में या फिर Zinflox-OZ tablet के बारे में। अब हम बात करेंगे इसके जो फ़ायदे होते हैं उसके बारे में। तो संक्रमण में या फिर डिस्टोटिक यानी कि पेचिश के इस्तेमाल में इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ साथ जो इसके नुकसान होते हैं उसके बारे में बात करें तो जैसे मतली आना, भूख में कमी होना, सिर दर्द का होना, चक्कर आना या फिर चेहरे में कठोरता आना, नाक का बहना, छींक आना, स्मृति हानि, घबराहट होना या फिर उत्तेजना या फिर भटकाव होना, ये हल्के साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं इस टेबलेट के अनुसार, ठीक है। अब हम बात करेंगे इसकी जो एम आर पी रेट होती है उसके बारे में। तो इसकी एम आर पी रेट ये आपको देखने को मिलती है एक सौ उनतीस रुपये, जो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। इसकी एम आर पी रेट एक सौ उनतीस रुपये है और Zinflox-OZ tablet की एम आर पी आपको कुछ ज़्यादा देखने को मिल सकती है। एम आर पी रेट ऊपर नीचे होती रहती है, इसकी कोई दिक्कत नहीं है। सबसे इसमें महत्वपूर्ण होती है, आपको यहाँ पे मैं दिखा दूँ, नीचे नीचे देखिए यहाँ पे एक्सपायरी डेट होती है, इसका आपको खास तौर से ध्यान रखना होता है दोस्तों। अगर आप एक्सपायरी डेट की टेबलेट ले रहे हो तो आपको नुकसान हो सकता है दोस्तों, इसलिए एक्सपायरी टेबलेट लेने से आपको काफ़ी हद तक बचना चाहिए दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको मेरी द्वारा दी हुई जानकारी अच्छी लगी और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।